नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं बेसिक इलेक्ट्रिसिटी पर Objective क्वेश्चन, जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन है, जैसे कि आपका ISRO, UPPCL हो गया, UPRVUNL हो गया, इन सब में DMRC, NMRC, इन सभी में आए हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो जितने लोग लाइव देख रहे हैं वो लोग क्या करें कि अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कर दें, रोज़ शाम को सात बजे आप डेली लाइव आ जाया करें। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which of the following is typically used to increase the power factor, यानी कि शक्ति गुणक को बढ़ाने हेतु निम्न में से किसका उपयोग सामान्यतः किया जाता है। ऑप्शन है resistor, inductor, capacitor, none of the above. तो देखिए, शक्ति गुणक बढ़ाने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, कैपेसिटर का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। शक्ति गुणक अगर आपको सुधारना है तो हम लोग बहुत सी विधियाँ यूज करते हैं, जैसे कि आपका हो गया कि स्थैतिक संधारित्र विधि हो गया, तुल्यकालिक संधारित्र द्वारा भी करते हैं, उच्च शक्ति गुणक वाली मोटरों के प्रयोग द्वारा भी करते हैं, और कला प्रतिकारक यानी फेज कंपनसेटेड मोटरों द्वारा भी करते हैं, और बाई फेज एडवांसर द्वारा यानी कि कला अग्रकारक द्वारा भी हम लोग शक्ति गुणक को बढ़ाते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, a resistor is connected to a voltage source, what will happen to the power dissipated in the resistor if the voltage is doubled. एक प्रतिरोधक को किसी वोल्टता स्रोत से जोड़ा गया है, यदि वोल्टता दोगुनी की जाती है तो उस प्रतिरोधक में विसरित होने वाली शक्ति का मान क्या होगा। तो देखिए यह क्या होगा, यह आपका चार गुना हो जाएगा, बिकम्स फोर टाइम हो जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि P equal to होता है आपका we square बटा आर होता है। तो यहाँ पे कह रहा है कि दो वोल्टता अगर हम लोग दो गुनी करेंगे तो दो का स्क्वायर हो जाएगा चार गुना, यानी कि ये क्या हो जाएगा, चार गुना हो जाएगा। तो यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है कि the energy consumed by two hundred watt bulb and four two hundred watt bulb in ten hour time is. दस घंटे की अवधि में दो सौ वाट बल्बों द्वारा तथा चार दो सौ वाट बल्बों द्वारा उपभोग की गई ऊर्जा का मान कितना होगा। तो इसके लिए जो ऊर्जा का मान होगा यह हमारा आएगा दस किलो वाट आवर आएगा। कैसे आएगा आइए हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पे दिया है कि बल्ब पी वन का जो रेटिंग है आपका सौ वाट दिया है, दूसरे बल्ब का दिया है दो सौ वाट। बल्बों की संख्या पी वन का मान मतलब जो सौ वाट का हुआ उसकी संख्या दो है और जो दो सौ वाट का इसकी संख्या चार है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इनमें इनमें गुणा सौ वाला कितना है, सौ वाट का दो है तो दो का गुणा कर देंगे, प्लस क्या करेंगे दो सौ वाट का चार है तो इतना गुणा कर देंगे चार का, ये टोटल हमारा आ जाएगा एक हज़ार वाट आ जाएगा। अब बल्बों द्वारा उपयोग किए गए जो ऊर्जा होता है वाट घंटा बटा एक हज़ार हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा दस किलो वाट पर आवर हमारा आंसर आ जाएगा। दोस्तों जितने लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और सबको बता दें कि यहाँ पे डेली शाम को सात बजे लाइव क्लास चलती है और सभी लोग कमेंट करें यहाँ पे अपना आंसर। चौथा क्वेश्चन है कि सौ वाट और 200 वोल्ट रेटिंग के दो विद्युत बल्बों को श्रृंखला में 220 वोल्ट सप्लाई के साथ जोड़ा गया है। शक्ति छः डब्लू वन माना जाए, फिर समांतर में वही बल्बों को वही सप्लाई के साथ जोड़ा जाए तो शक्ति छः डब्लू टू है, तो W one upon W two क्या होगा? तो W one upon W two का मान जो आएगा यह हमारा फोर आएगा। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैसे होगा आइए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे दिया है कि सौ वाट और जो दो सौ वाट के थे ये दो विद्युत बल्ब श्रेणी में थे, तो यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे आपका श्रेणी में है। फिर कह रहा था कि जो शक्ति छः डब्लू वन है और एक है डब्लू टू है, फिर कह रहे हैं इन दोनों का अनुपात कितना होगा। तो आपको पता है कि आर इक्वल टू होता है वी स्क्वायर अपान पी, या आप यही पढ़े होंगे P equal to V square by R पढ़े होंगे। इससे हम लोग आर का मान निकालेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस बटा सौ, क्यों? क्योंकि पी का मान हमारा सौ वाट है। तो यहाँ से हमारा चार सौ चौरासी ओम आ जाएगा। और जब श्रेणी में है तो, तो कुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा दो गुणे चार सौ चौरासी यानी कि नौ सौ अड़सठ हमारा यहाँ पे आ जाएगा कुल प्रतिरोध नौ सौ अड़सठ ओम। फिर यहाँ पे देखिए कि डब्लू वन का मान निकालेंगे तो वी स्क्वायर अपान आर होता है, तो वी स्क्वायर का मान कितना हो जाएगा दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस बटे नौ सौ अड़सठ, तो यानी कि ये पचास वाट का आ जाएगा। फिर समांतर संयोजन में यही क्या हो गया कि टोटल इक्विवेलेंट हो जाएगा प्रतिरोध चार सौ चौरासी बटा दो, क्योंकि ये समांतर में क्या हो जाता है आपका आधा हो जाता है। अगर दोनों बराबर हैं तो समांतर में क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा निकालने के लिए क्या करेंगे दो गुणे दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस बटा चार सौ चौरासी, ये हमारा दो सौ वाट आ जाएगा। फिर W one upon W two का मान कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव, यानी कि यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाता है जीरो पॉइंट टू फाइव। यहाँ पे देखिए ये जो है यहाँ पे हमारा zero point two five answer correct होगा। छठा क्वेश्चन है, filament resistance of twenty watt bulb and forty watt bulb both rated to same voltage of operation is in the ratio.
प्रचालन में अनुमत एक समान वोल्टता का 20 वाट बल्ब तथा 40 वाट बल्ब का तंतु प्रतिरोध कितने के अनुपात में होगा? तो यहाँ पे अनुपात पूछा है तो आपको पता होगा कि ये जो अनुपात आएगा यह आपका अनुपात आएगा दो अनुपात एक का अनुपात कैसे आएगा, यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे दिया है कि P1 का मान दिया है 20 वाट, P2 का मान दिया है 40 वाट, वोल्टेज इसका भी V है, वोल्टेज इसका भी V है, क्योंकि यहाँ पे बोला था कि both rated the same voltage, यानी कि समान वोल्टता का था। तो यहाँ हमें पता है कि P equal to V square by R होता है या R equal to V square upon P। तो हमें प्रतिरोध का रेशियो बताना था, तो प्रतिरोध का रेशियो जो आएगा R one upon R two का मान निकालेंगे तो यहाँ हमारा क्या आ जाएगा V two square upon P one, V two square upon P two. तो वी स्क्वायर वी स्क्वायर हमारा कट जाएगा क्योंकि दोनों सेम था। अब बचेगा है हमारा P two upon P one आ जाएगा। इसको जब सॉल्व करेंगे तो P two upon P one का मान कितना दिया है चालीस बटा बीस, यानी कि दो अनुपात एक हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है कि क्रमशः आर तथा टू आर प्रतिरोध के दो प्रतिरोधकों को समांतर में जोड़ा गया है। अगर आर प्रतिरोध को प्रतिरोधक द्वारा उपभोग की गई शक्ति 20 वाट है तो दो आर प्रतिरोध के प्रतिरोधक द्वारा उपभोग की गई शक्ति कितना होगा? तो इसके द्वारा जो शक्ति उपभोग किया जाएगा यह हमारा 10 वाट होगा। कैसे होगा आइए हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे दिया है कि एक आर है एक टू आर है, ठीक, कह रहे दोनों समांतर में जुड़े हुए हैं, अतः दोनों में क्या हो जाएगा वोल्टेज समान हो जाएगा। जब वोल्टेज समान हो गया तो आपको पता है कि P equal to V square by R होता है। ये हमारा कितना दिया है ट्वेंटी, तो वी स्क्वायर बाई आर का मान ट्वेंटी है, तो जब V square by two R का मान कितना हो जाएगा उसी का आधा यानी कि दस हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। आठवां क्वेश्चन है कि एक पदार्थ के प्रतिरोध का ताप गुणांक zero point zero zero five ohm प्रति डिग्री सेल्सियस है। 20 डिग्री सेल्सियस पर इस पदार्थ से बने एक तार का प्रतिरोध एक ओम है, प्रतिरोध किस तापमान पर दो ओम होगा? तो देखिए ये जो प्रतिरोध होगा ये हमारा 220 डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध हमारा दो ओम का होगा। आइए इसका हम लोग सोल्यूशन देख लेते हैं। यहाँ पे दिया अल्फा का मान zero point zero zero five प्रति डिग्री सेल्सियस दिया है, टी का मान 20 डिग्री दिया है और जो 20 डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध हुआ है हमारा एक ओम है। और कह रहा है कि दो ओम पर जो प्रतिरोध किस टेम्परेचर पर दो ओम का प्रतिरोध होगा, तो यहाँ पे इससे हम मान लेते हैं कि आर टू टेम्परेचर पर प्रतिरोध दो ओम होगा। यहाँ पे हमारा आर टी इक्वल टू की जगह आर ट्वेंटी, क्योंकि आपको पता है कि R T equal to R naught one plus alpha delta T होता है, उस फार्मूले से रख देंगे यहाँ पे। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो हमारा 220 डिग्री सेल्सियस करेक्ट आंसर आ जाएगा।
नौवां क्वेश्चन है, resistance of a copper wire is R. Four such wire with the same cross section area but twice the length are connected in parallel, the net resistance is. कह रहा है कि तांबे का तार का प्रतिरोध आर है, समान अनुपरिच्छेद क्षेत्रफल है, लेकिन दोगुने लंबाई के ऐसे चार तारों को समांतर में जोड़ा गया है, तो नेट प्रतिरोध कितना होगा। तो जाहिर सी बात है कि नेट प्रतिरोध कितना हो जाएगा हमारा, समान अनु दो, दोगुने लंबाई के ऐसे चार तारों को समांतर में जोड़ा जाए तो देखिए यहाँ पे जो हमारा हो जाएगा ये हमारा आ जाएगा आर बाई टू हो जाएगा। कैसे होगा आइए हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए दिया है कि तांबे का तार है, जो तांबे का तार उसका प्रतिरोध आर दिया है, एरिया समान है, लंबाई कह रहा है कि हम लोग टू are कर रहे हैं, तो लंबाई हम लोग दो गुना कर देंगे तो प्रतिरोध हमारा क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। और जब ये दो गुना हो जाएगा प्रतिरोध कह रहा है, फिर इसी को हम लोग चार तार लेंगे और उनको समांतर क्रम में जोड़ेंगे, तो ये देखिए two R two R two R two R ये हमारा हो जाएगा। तो इसे निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आर बाई एन होता है ना, तो आर का मान कितना है टू आर बटा एन का मान कितना है चार है, यानी कि आर बाई टू हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन है, if the diameter of finite length conductor reduces to half then its resistance. यदि एक परिमित लंबाई के चालक का व्यास घटकर आधा होता है तो उसका प्रतिरोध क्या होगा। तो क्या हो जाएगा, यह आपका चार गुना हो जाएगा। कैसे होगा आइए हम लोग देख लेते हैं। हालांकि यहाँ पे सॉल्व नहीं किया है तो हम आपको बता देते हैं। कह रहे कि यदि एक परिमित लंबाई के चालक का व्यास घटाकर आधा है तो उसका प्रतिरोध कितना हो जाएगा। तो देखिए हमें पता है कि आर इक्वल टू क्या होता है, रो एल अपान ए होता है। तो कह रहा है कि लंबाई व्यास अगर हम लोग घटाएंगे, व्यास घटाएंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा कि चार गुना हो जाएगा। ये फार्मूला आता है, ये हमारा चार गुना हो जाएगा, इंक्रीज फोर टाइम। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, if resistor with negative temperature coefficient the resistance value. ऋणात्मक ताप गुणांक रजिस्टर में प्रतिरोधक मूल्य क्या होता है। तो देखिए जो प्रतिरोधक मूल्य होता है यह हमारा क्या होता है कि तापमान बढ़ाने से घटता है। तो यहाँ पे हमारा देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि तापमान बढ़ाने से घटता है, यानी कि increase decrease with increase in temperature, तापमान बढ़ाने से घटता है।
तेरह नंबर क्वेश्चन है, the reciprocal of resistance is, प्रतिरोध का रेसिप्रोकल क्या है? तो देखिए मतलब उल्टा, जो प्रतिरोध का उल्टा क्या होता है, हमारा कंडक्टेंस होता है। तो प्रतिरोध हो यानी कि वन बाई प्रतिरोध इक्वल टू हमारा वही चालकता ही तो होता है कंडक्टेंस। तो हमारा यहाँ पे ए आंसर करेक्ट होगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि साठ वाट और पच्चीस वाट के दो लैंप समान वोल्टता अनुमत में है, पच्चीस वाट लैंप का प्रतिरोध कितना होगा? तो देखिए जो पच्चीस वोल्ट का वाट का जो लैंप का प्रतिरोध है यह क्या हो जाएगा कि साठ वाट के लैंप से ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट होगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आर इक्वल टू क्या होता है, वी स्क्वायर बटा आर होता है। इससे क्या होता है कि अगर पी का मान बढ़ाते हैं तो आर का मान क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। सॉरी यहाँ पे ये पी रहेगा, ये पी है, पी इक्वल टू होता है वी स्क्वायर अपान आर होता है। तो अगर आप पी का मान बढ़ाना है तो आर का मान कम रखना पड़ेगा समान वोल्टता के लिए। अगर पी का मान कम है तो आर का मान अधिक होना चाहिए समान वोल्टता के लिए। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को क्या कहा जाता है? तो देखिए इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह को हम लोग धारा बोलते हैं। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक कार्बन प्रतिरोधक पर रंगों पर रंगों का कोड इस प्रकार है कि पहले लाल है, फिर पीला, फिर भूरा और अंत में सिल्वर है, इसमें प्रतिरोध का मान कितना होगा? तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले सबसे लास्ट वाला यहाँ पे देखिए जब सिल्वर है ना, क्यों? क्योंकि यही हमारा लास्ट में क्या होता है, टॉलरेंस होता है। टॉलरेंस यही बताता है कि परसेंटेज यानी कि कितना है। तो देखिए सोना के लिए आपका होता है पाँच परसेंट, चांदी के लिए होता है आपका दस परसेंट। तो दस परसेंट वाला हमारे यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पे हमारे आंसर क्या मिलेगा, यानी कि ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में कोई दो, इन दोनों में से कोई एक सही होगा। तो यहाँ पे पहला आपका गलत हो गया और डी वाला गलत हो गया। अब इन दोनों में देखना है तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले लाल है तो लाल के लिए हमें पता है कि लाल के लिए कौन सा रंग आता है, दो रंग दो रहता है। तो पहले पहले यानी कि दो किस में आ रहा है, तो दो आ रहा है, मतलब हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। किसी इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होता है, तो देखिए जो किसी इलेक्ट्रॉन का जो प्रवाह होता है वह क्या होता है आपका कि माइनस एक दशमलव छः गुणे दस घात माइनस उन्नीस कूलाम होता है। आवेश यहाँ पे प्रवाह नहीं रहेगा, ये हमारा आवेश रहेगा कि किसी इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है। तो इलेक्ट्रॉन पर जो आवेश होता है वह ऋणात्मक आवेश होता है और वो कितना होता है, एक दशमलव छः गुणे दस घात माइनस उन्नीस कूलाम का ऋणावेश होता है।
UPPCL का देखिए ये क्वेश्चन है 24 जनवरी 2019 का, शिफ्ट फर्स्ट में आया हुआ। आप लोग कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन है, एक अवरोधक पर चांदी वाली पट्टी के लिए सहनशीलता यानी टॉलरेंस कितना होता है? तो देखिए सोना के लिए हमारा होता है पाँच परसेंट, चांदी के लिए होता है दस परसेंट, और अगर कुछ नहीं है तो हमारा होता है बीस परसेंट। तो यहाँ पे किसके लिए पूछा है? चांदी के लिए। तो चांदी के लिए हमारा कितना होता है? प्लस माइनस दस परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किसी विद्युत परिपथ में पचास ओम वाला प्रतिरोध दो सौ वोल्ट आपूर्ति से संबंधित उस परिपथ से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा की गणना कीजिए। तो विद्युत धारा की आपको गणना करना है तो आपको पता होगा कि I equal to होता है वी बाई आर. तो वी का मान हमारा कितना दिया है? दो सौ, दो सौ बटा पचास, यानी कि हमारा चार करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे चार। बीस नंबर क्वेश्चन है कि ओम का नियम क्या बताता है? ओम का नियम यही कहता है कि V equal to I R. तो V equal to I R option number A दिख रहा है। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि रंग कोडित प्रतिरोधक पर सोने की पट्टी द्वारा निर्देशित सहनशीलता क्या होता है? तो अभी हम आपको बताएं, सोने का होता है पाँच प्लस माइनस पाँच परसेंट, चांदी का होता है प्लस माइनस दस परसेंट, और अगर कुछ भी नहीं है तो आपका होता है प्लस माइनस ट्वेंटी परसेंट। बाईस नंबर क्वेश्चन है, यदि रंगों का अनुक्रम लाल, पीला, भूरा और सुनहरा है इस क्रम में है तो रंग कोडित कार्बन प्रतिरोधक का मान क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे किसका बात कर रहे हैं कि लास्ट में हमारा क्या है? सुनहरा है। सुनहरा मतलब आपका पाँच परसेंट, पाँच परसेंट में कौन सा दिख रहा है? आ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही हो सकता है और ऑप्शन नंबर बी सही हो सकता है। अब इसके बाद है आपका भूरा। भूरा के लिए हमारा कितना होता है? भूरा के लिए हमारा होता है एक होता है, यानी कि ये हमारा क्या हो जाएगा? दस के घात एक, यानी कि जीरो आ रहा है तो जीरो इसमें भी आ रहा है और जीरो इसमें भी आ रहा है, ये भी सही है। फिर इसके बाद आ रहा है पीला। पीला मतलब कितना होता है आपका? पीला के लिए हमारा चार होता है, तो चार यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी में दिख जा रहा है क्योंकि ए वाले में आपका पाँच है, तो यहाँ पे हमारे बी आंसर ही करेक्ट हो जाएगा। देखिए ब्लैक के लिए हमारा जीरो होता है, ब्राउन के लिए वन होता है, रेड के लिए दो होता है, ऑरेंज के लिए तीन होता है, येलो के लिए चार होता है, ग्रीन के लिए पाँच, ब्लू के लिए छः, वायलेट के लिए सात, ग्रे के लिए आठ, वाइट के लिए नौ, और जो गोल्ड रहता है उसके लिए प्लस माइनस पाँच होता है, और जो सिल्वर रहता है उसका प्लस माइनस जो टॉलरेंस रहता है वह आपका दस परसेंट रहता है। अगर कोई कलर नहीं है तो वह हमारा होता है प्लस माइनस ट्वेंटी परसेंट।
यहाँ पे वही चीज़ देखिए दी, दिया है कि यहाँ पे टॉलरेंस जो है आपका सुनहरा है, बाकी ये जो तीन कलर की पट्टी हैं भूरा, पीला और लाल है, इसमें कलर कोड का जो फार्मूला सबका कलर का कोड दिया रहता है। तो यहाँ पे देखिए प्रतिरोध को जब कलर कोड रहता है, यहाँ पे कलर कोड दिया है और जो फार्मूला यूज करते हैं हम लोग यही फार्मूला यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सहनशीलता हमारा कितना दिया था, सुनहरा था, तो सुनहरा के लिए हमारा प्लस माइनस पाँच परसेंट ये हो गया। फिर यहाँ पे आता है कि दस के घात सी रहता है, सी यहाँ पे देखिए क्या दिया था, एक था, यहाँ से ब्राउन था, ब्राउन के लिए हमारा दस घात एक हो जाएगा। फिर यहाँ पे बी है तो बी वाला जो हमारा रहता है तो ये हमारा बात आता है दहाई का, दहाई का हमारा कितना है, तो येलो था तो येलो के लिए हमारा क्या आ जाएगा चार। फिर इसके बाद हमारा है रेड था, यही हमारा हो जाएगा दो सौ चालीस प्लस माइनस फाइव परसेंट ओम। तेईस नंबर क्वेश्चन है कि एक ब्रिटिश अश्वशक्ति हर्ष बराबर किसके बराबर होता है। तो देखिए एक ब्रिटिश का अगर पूछेगा तो ब्रिटिश अश्वशक्ति हर्ष पावर होता है, यह हमारा होता है सात सौ छियालीस वाट के। लेकिन यहीं पर अगर मीट्रिक की बात कर देता है तो मीट्रिक में हमारा होता है सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट का होता है। तो आप लोग याद रखिएगा कि अगर ब्रिटिश अश्वशक्ति की बात करेगा तो सात सौ छियालीस वाट, अगर मीट्रिक अश्वशक्ति की बात करेगा तो सात सौ पैंतीस दशमलव पाँच वाट। अगर कुछ भी नहीं रहेगा तो अगर यही पूछेगा कि एक अश्वशक्ति बराबर कितना होता है, तब आपको ब्रिटिश वाला टिक करके आना है सात सौ छियालीस वाट। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि परिपथ में इलेक्ट्रॉन को ढकेलने वाले दाब को क्या कहा जाता है। तो देखिए परिपथ में इलेक्ट्रॉन को धकेलने वाले दाब को हम लोग बोलते हैं वोल्टेज बोलते हैं। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि किसी विद्युतीय परिपथ में इलेक्ट्रॉन को ढकेलने वाले दाब को वोल्टेज कहते हैं। यह एक प्रकार का बल होता है जो किसी परिपथ में इलेक्ट्रॉनों को गति प्रदान करता है और जो इसकी इकाई होती है वह हमारा वोल्ट होता है। देखिए ये हमारे UPPCL में आया हुआ क्वेश्चन है कि बिजली की गति कितनी होती है। तो देखिए जो बिजली की गति होती है यह होता है लगभग हमारा दो दशमलव आठ गुणे दस घात आठ मीटर प्रति सेकेंड। लगभग ये क्या होता है, बिजली की जो गति रहती है, सूर्य का जो प्रकाश रहता है उसकी जो गति होती है लगभग उतने के बराबर कहीं कहीं आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। तो इससे मिलता जुलता आपको ऑप्शन यही दिख रहा है, या कहीं कहीं आपको लिख देगा यही कि प्रकाश की गति के बराबर होता है, तो वो भी ऑप्शन आपको मिल सकता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि एक बारह सौ मीटर तार में छः सौ ओम का प्रतिरोध है, दो सौ चालीस मीटर तार के प्रतिरोध की गणना करें। देखिए अगर हम लोग बारह सौ मीटर है उसको उस तार का प्रतिरोध साठ ओम है, तो दो सौ चालीस मीटर अगर है तो तार का प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए बारह सौ मीटर का जो प्रतिरोध है इसमें कितना है, साठ ओम है। तो कह रहे हैं अगर दो सौ चालीस मीटर का रहता तो दो सौ चालीस मीटर का यही रहता, तो दो सौ चालीस हम लोग कर दे रहे हैं, तो कितना हो जाता, तो इसको हम लोग बटा एक्स कर देना है, कितना होगा। अब तो यहाँ से यहाँ ये कट गया और ये देखिए साठ दूना एक सौ बीस और ये हमारा आ जाएगा दो से कटेगा बारह, यानी कि हमारा बारह ओम करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह ohm option number D correct हो जाएगा, बारह ओम। देखिए यहाँ पे वही फार्मूला लगाया है कि R one upon R two equal to L one upon L two. सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है कि कापर की परमाणु संख्या कितनी होती है। तो देखिए जो कापर की परमाणु संख्या होती है यह ट्वेंटी नाइन होता है, तो आपको भी पता है। और जो परमाणु भार होता है यह हमारा होता है तिरसठ दशमलव पाँच चार। अगर ये परमाणु संख्या है नहीं तो उनतीस हो गया, अगर परमाणु भार पूछता है तो तिरसठ दशमलव पाँच चार होता है, इसे भी याद रखिएगा। और क्या होता है कि ये जो कापर रहता है ये आपका प्रतिचुंबकीय पदार्थ होता है, अर्थात यह चुंबक की ओर आकर्षित नहीं होता है। इसका उपयोग विद्युत रोधी वाइंडिंग बनाने में, ट्रैक्शन कार्य में, सिरोपरी लाइन को ले जाने और सिक्का बनाने आदि में किया जाता है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, एक रंग कोडित कार्बन प्रतिरोधक में रंग कोड बाएं से दाएं निम्नानुसार दिया गया है, हरा, नीला, पीला और सुनहरा। देखिए अगर सुनहरा का बात किया है तो सुनहरा है यहाँ पे सुनहरा, तो सुनहरा के लिए हमारा कितना होता है प्लस माइनस पाँच परसेंट। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे दिख रहा है प्लस माइनस पाँच परसेंट, बाकी कोई पाँच परसेंट दिख ही नहीं रहा है। यहाँ पे हमारा सी आंसर डायरेक्ट करेक्ट हो जाएगा, बाकी आगे हमें पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है ऑप्शन, क्योंकि सिर्फ इसी में है टॉलरेंस पाँच percent. Twenty nine number question है कि एक न्यूटन मीटर निम्न में से किसके बराबर होता है। तो देखिए जो न्यूटन मीटर होता है यह जो मात्रक होता है यह होता है जूल का, तो एक न्यूटन मीटर जूल के बराबर होता है, क्योंकि आपको पता होगा कि W इक्वल टू होता है एफ इंटू एस होता है, या एफ इंटू डी आप पढ़े होंगे, तो ये होता है न्यूटन और मीटर, ये हमारा मात्रक होता है जूल का। तो एक जूल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए ये बहुत आसान सा क्वेश्चन आया था, पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को UPPCL TG2 में आया हुआ क्वेश्चन था। तीस नंबर क्वेश्चन है कि मानव शरीर का प्रतिरोध शुष्क होने पर कितना होता है। तो देखिए मानव शरीर का जो प्रतिरोध होता है यह शुष्क होने पर सत्तर हज़ार से लेकर एक लाख ओम वर्ग सेंटीमीटर के बीच रहता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा, सत्तर हज़ार से लेकर एक लाख ओम प्रति वर्ग सेंटीमीटर के बीच होता है। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ती प्रतिरोधक क्या होते हैं। तो देखिए जो प्रतिवर्ती प्रतिरोधक होते हैं यानी कि वेरिस्टर जो होते हैं ये हमारे होते हैं अरैखिक प्रतिरोधक होते हैं। ये हमारा पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस को आया हुआ क्वेश्चन है, यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, किसी विशेष पदार्थ के मीटर घन के विपरीत पृष्ठों के बीच प्रतिरोध को क्या कहा जाता है? ऑप्शन विशिष्ट प्रतिरोध, प्रतिरोध का ताप गुणांक, चालकता प्रतिरोध। तो किसी विशेष पदार्थ के मीटर घन के विपरीत पृष्ठों के बीच के प्रतिरोध को हम लोग विशिष्ट प्रतिरोध बोलते हैं। यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि जब विद्युत धारा धात्विक कंडक्टर से होकर गुजरती है तो तापमान किस कारण से बढ़ जाता है? ऑप्शन है मूल परमाणुओं से चालन इलेक्ट्रॉनों के निर्गमन, संचालन इलेक्ट्रॉनों के बीच आपसी टकराव, धातु परमाणुओं के बीच आपसी टकराव, चालन इलेक्ट्रॉनों और परमाणुओं के बीच टकराव। तो जब विद्युत धारा धात्विक कंडक्टर से होकर गुजरती है तो तापमान जिस कारण से बढ़ता है वह रहता है कि चालन इलेक्ट्रॉनों और परमाणुओं के बीच टकराव के कारण बढ़ जाता है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किसमें ऋणात्मक ताप गुणांक नहीं होता है? ऑप्शन एल्युमिनियम, रबर, अभ्रक, कागज। तो देखिए जो ऋणात्मक ताप गुणांक वाला पदार्थ होता है कौन से होते हैं कि वे पदार्थ जिनमें प्रतिरोध ताप के बढ़ने से घटता है ऋणात्मक ताप गुणांक वाला पदार्थ कहलाता है। और इसका अगर उदाहरण की बात करें तो लकड़ी, अभ्रक, रबर ये सब क्या होते हैं, ऋणात्मक वाले होते हैं। और धनात्मक की अगर बात करें तो वह पदार्थ जिनका तापमान बढ़ने पर प्रतिरोध बढ़ता है वह धनात्मक ताप गुणांक कहलाता है, जैसे कि आपका एल्युमिनियम, लोहा, तांबा आदि। तो धनात्मक ताप गुणांक में आपका एल्युमिनियम आता है, तो यहाँ पे इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि एल्युमिनियम क्या है हमारा धनात्मक ताप गुणांक वाला है, तो ऋणात्मक ताप गुणांक वाला यानी कि नहीं है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, यदि 220 वोल्ट निर्धारित हीटर 110 वोल्ट की आपूर्ति से जुड़ा हो तो इसके द्वारा उत्पादित ऊष्मा कितनी होगी? तो देखिए इसके द्वारा जो उत्पादित ऊष्मा होगी यह हमारा एक चौथाई हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि एच इक्वल टू जो होता है ये जो प्रोपोर्शनल होता है H proportional to V square के, के होता है। यहाँ से इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे कि H one upon H two equal to V one upon V two से इससे सॉल्व करेंगे तो हमारा वन बाई फोर आ जाएगा, एक चौथा। यहाँ पे देख लीजिए वही सॉल्व किया है कि H one proportional to V one square के होता है, H two proportional to V two square, इनका जब रेशियो निकालेंगे तो ये हमारा वन फोर्थ आ जाएगा। विद्युत पदार्थ के तापमान के बढ़ने पर क्या होता है? तो देखिए विद्युत पदार्थ के तापमान बढ़ने पर क्या होता है कि अभ्रक का प्रतिरोध घट जाता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि किलोवाट हावर विद्युत ऊर्जा किसके बराबर होती है? तो किलोवाट हावर जो विद्युत ऊर्जा होती है यह हमारा 860 किलो कैलोरी के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा।
अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, किसी परिपथ में धारा ज्ञात कीजिए जब उसमें प्रवेश करने वाला चार्ज क्यू इक्वल टू आपका टेन टी सी है, जहाँ टी आपका सेकंड में है। तो यहाँ पे देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा दस एम्पियर। कैसे होगा, क्योंकि आपको पता है क्यू इक्वल टू क्या होता है, I into T, I into T होता है। तो आई का मान हमारा यहाँ पे कितना है, इससे अगर हम लोग तुलना करेंगे तो दस हो जाएगा इंटू टी है आवेश का मान। क्यू इक्वल टू देखिए यहाँ पे क्यू इक्वल टू होता है आई इंटू टी होता है। क्यू का मान हमारा दिया है टेन टी, तो टेन टी इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा आई इंटू टी, टी से टी हमारा कट जाएगा तो आई इक्वल टू हमारा दस एम्पियर करेक्ट हो जाएगा। तो दस एम्पियर यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी है। देखिए यहाँ पे वही चीज़ लिखा है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कि ampere is the S I unit of, ampere किसका एस आई यूनिट होता है, तो यह धारा का होता है। वोल्टेज जो है यह आपका होता है दूसरे का। एनर्जी आपको पता है यह होता है कार्य का। शक्ति आपको पता है, शक्ति का मात्रक होता है वाट। चालीस नंबर क्वेश्चन है, एक दिए गए आकार के चालक के लिए तांबे की तुलना में एल्युमिनियम की चालकता लगभग कितनी होती है। तो देखिए कि किसी दिए गए आकार के चालक के लिए तांबे की तुलना में जो एल्युमिनियम की जो चालकता होती है लगभग आपका सिक्सटी परसेंट के अराउंड होता है। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा sixty percent. Forty one number question है कि दस एम्पियर की भारित धारा वाले किसी स्थापना में क्षरण धारा यानी लीकेज करंट किससे अधिक नहीं होना चाहिए। ये हमारा दो मिली एम्पियर से अधिक नहीं होना चाहिए। कैसे, आइए हम लोग इसका मान निकाल लेते हैं। तो देखिए किसी मशीन में जो लीकेज धारा होती है यह एक बटा पाँच हज़ार भारित धारा के होता है। तो किसी मशीन के अगर क्षरण धारा का मान कम से कम होना चाहिए। लीकेज धारा निकालने का फार्मूला यहाँ पे है कि भारित धारा बटे पाँच हज़ार। तो भारित धारा हमारा दिया था कितना, दस दिया था, तो दस बटा हमारा क्या, दस एम्पियर दिया था, तो दस बटा पाँच हज़ार यानी कि दो गुणे दस घात माइनस तीन एम्पियर, या इसी को हम लोग लिख सकते हैं दस घात माइनस तीन को लिख सकते हैं हम लोग मिली। तो यहाँ पे हमारा कितना हो जाएगा दो मिली एम्पियर। बयालीस number question, which of the following is a unit of electrical power. निम्न में से कौन सी विद्युत शक्ति का एक इकाई है। तो देखिए विद्युत शक्ति की जो इकाई होती है यह इकाई रहता है हमारा वाट, कि वोल्ट जो है ये हमारे विभव का होता है, एम्पियर जो है ये धारा का होता है, प्रतिरोध ओम होता है, आपको भी पता है।
तिरालीस नंबर क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रिकल करंट के विद्युत धारा का मात्रक क्या है? तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, आपको भी पता है। वोल्ट विभव का है, ओम है आपका वो क्या बोलते हैं प्रतिरोध का, जूल है आपका कार्य का। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है the conventional symbol of current is, विद्युत धारा का रूढ़ प्रतीक क्या होता है? तो देखिए जो विद्युत धारा का रूढ़ प्रतीक होता है वह आई होता है, आपको भी पता है। विभव का आपका वी होता है, वाट का हमारा डब्लू होता है और प्रतिरोध का हमारा आर होता है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है if the distance between two equal charge double the force acting between the charge dot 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 by a factor of, यदि दो समान आवेश की दूरी दोगुनी हो जाए तो उन दोनों आवेशों के मध्य लगने वाला बल क्या हो जाएगा? तो इसका सिंपल सा फार्मूला है कि आपका हमारा क्या होता है कि जो बल प्रोपोर्शनल होता है उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर उनके बीच का आवेश आवेशों की दूरी अगर दो गुनी करेंगे, अगर इसे हम लोग दो गुना कर देंगे तो इसका स्क्वायर होगा हमारा ये चार हो जाएगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा एक चौथाई हो जाएगा। एक चौथाई मतलब आपका चार गुना घट जाएगा, यानी कि डिक्रीज फोर, चार गुना घट जाएगा। छियालीस नंबर क्वेश्चन है which of the following is a unit of voltage, मतलब वोल्टेज की इकाई क्या होती है? तो वोल्टेज की जो इकाई होती है आपका वोल्ट होता है। ये जो ओम है ये आपका प्रतिरोध का होता है, एम्पियर जो है ये आपका धारा का होता है, प्रतिरोध आपका ओम है। ये गलत दे दिया है यहाँ पे, ऐसा नहीं देना चाहिए था। न्यूट्रॉन पर आवेश होता है, तो देखिए जो न्यूट्रॉन पर हमारा जो आवेश होता है ये हमारा शून्य आवेश होता है। प्रोटॉन पर हमारा धनात्मक होता है और इलेक्ट्रॉन पर निगेटिव होता है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि present of proton is, proton पर उपस्थित आवेश क्या होता है? धनात्मक होता है। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक आवेश होता है और न्यूट्रॉन पर न्यूट्रल होता है। उनचास नंबर क्वेश्चन है कि यदि दस कूलम का आवेश किसी इकाई लंबाई के चालक में दो सेकंड में गुजरता है तो उस चालक का प्रतिरोध क्या होगा यदि उसके छोरों का विभवांतर दस वोल्ट है? तो ये हमारा हो जाएगा दो ओम। कैसे होगा? क्योंकि आपको पता है I इक्वल टू क्या होता है, वी बाई आर होता है। तो यहाँ पे दस कूलम आवेश किसी इकाई की लंबाई दो सेकंड से गुजरता है, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे कैसे? तो देखिए यहाँ पे क्यू का मान दिया है ना, क्यू का मान दिया हमारा दस दिया है, तो क्यू इक्वल टू हमारा क्या होता है I T, I T यहाँ पे लिख दिए आई इंटू टी, टी का मान हमारा दो सेकंड दिया तो यहाँ पे दो लिखेंगे और इंटू आई होगा, यानी कि टू आई का मान हमारा कितना दिया है दस, टू आई का मान हमारा दस है तो आई का मान हमारा कितना आ जाएगा पाँच एम्पियर। आई का मान हमारा आ गया कितना, पाँच एम्पियर आ चुका है।
तो पाँच एम्पियर जब आ गया तो हम आर इक्वल टू क्या पढ़ें, V by I, V by I पढ़े हैं, तो वी का मान हमारा कितना है दस, दस बटा आई का मान पाँच दिया था, यानी कि आपका दो ओम करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे वही चीज़ देखिए लिखा है कि आवेश क्यू इक्वल टू मान दस दिया, समय आपका दो सेकंड दिया, वी का मान दिया दस वोल्ट, तो प्रतिरोध हम निकालना है तो पहले हम लोग सबसे पहले धारा निकालेंगे, धारा equal to Q by T, इससे निकालेंगे क्यू बाई टी करेंगे तो हमारा पाँच एम्पियर आ गया। पाँच एम्पियर जब आ गया तो प्रतिरोध R equal to V by I होता है, तो वी का मान हमारा दस दिया है, आई का मान पाँच निकाले हैं, तो इससे हमारा दो ओम आ जाएगा। पचास नंबर का क्वेश्चन है कि प्रतिरोध के तापमान में प्रति ओम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि को क्या कहते हैं, जिसे हम लोग धनात्मक ताप गुणांक कहते हैं। तो प्रतिरोध के तापमान में प्रति डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि धनात्मक ताप गुणांक यानी कि पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट कहलाता है। इसे हम लोग किससे व्यक्त करते हैं, अल्फा से व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ, यही रहेगा Basic Electricity पर ही क्वेश्चन रहेगा। कल सात बजे आप लोग लाइव आ जाइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, Electricity ही रहेगा। Thank you.